नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप ही के चैनल CRICKET FANTASY 11 पर। भाइयों, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं Dream11 में कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे सेलेक्ट करें। जी हाँ दोस्तों, मैं इसी के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। देखो भाइयों, अगर आपकी टीम कितनी भी बढ़िया है Dream11 में, लेकिन आपका कैप्टन और वाइस कैप्टन कोई सा एक फ्लॉप हो गया तो भाई आप वन साइडेड लॉस में चले जाते हो। अगर भाई आप लॉस में चले गए हो तो इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दी है, लिंक आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आकर वीडियो को देखकर अपना लॉस कवर कर सकते हो। तो अगर भाई आप पहली बार चैनल पर आते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और भाई बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके जरूर रखना, जैसे हम अगली कोई वीडियो डालेंगे तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर भैया आपको थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगे तो यार एक लाइक जरूर कर देना, आपका एक लाइक भाइयों मुझे बहुत मोटिवेट करता है। तो भाई अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो भाई मैं आपको बताता हूँ, Dream11 में पांच टाइप्स के कॉन्टेस्ट होते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, एक head to head, three four members, small league, mini grand league और दोस्तों ग्रैंड लीग। भाई ये पांच कॉन्टेस्ट होते हैं जिनमें भाई कैप्टन वाइस कैप्टन आपको अलग सेलेक्ट करने पड़ते हैं। इस बात का आपको ज़्यादा ध्यान देना है। तो भाई पहले हम हेड टू हेड की बात कर लेते हैं। अगर भाई हम हेड टू हेड की बात करें, भाई आपको बिल्कुल सेफ टीम क्रिएट करनी है हेड टू हेड में। सेफ टीम मैं बताता हूँ दोस्तों, आपको सिलेक्शन परसेंटेज के ही प्लेयर को सेलेक्ट करना है, क्योंकि भाई जो आपको अपोनेंट मिलेगा बिल्कुल भाई वो सेफ टीम से आपको खेलता हुआ नजर आएगा। इस बात को आपको ज़्यादा ध्यान देना है। देखो भाई इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन तो बनाने बिल्कुल सेफ बनाने। सेफ कौन से होंगे दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। जिसका सिलेक्शन परसेंटेज दोस्तों आपका फिफ्टी से नाइन्टी के बीच दिखेगा कैप्टन का, आप उसको कैप्टन बनाना। और जिसका भाई वाइस कैप्टन का फोर्टी से सेवेंटी के बीच में दिखे तो भाई आप उसको वाइस कैप्टन बनाना, क्योंकि भाई आपको अपोनेंट तो मिलेगा बिल्कुल भाई सिलेक्शन परसेंटेज भी अपनी टीम क्रिएट करके आपके सामने खेलते हुए नजर आएगा। ठीक है, इस बात का आपको ज़्यादा ध्यान देकर चलना है आपकी हेड टू हेड की टीम में। ठीक है भाई, हम बात कर लेते हैं अब थ्री और फोर मेंबर्स की। देखो भाई इसमें क्या करना है, आपको कैप्टन बनाना भाई बिल्कुल सेफ सेफ यानी मैं आपको बताता हूँ दोबारा से, सत्तर से नब्बे परसेंट इसका सिलेक्शन परसेंटेज हो। ठीक है, वाइस कैप्टनसी की बात करें भाई आपको रिस्की बनाना है, क्योंकि भाई आपको थ्री और फोर फोर मेंबर्स की टीम है। ठीक है, आपको यहाँ पर दो अपोनेंट को हराना पड़ता है। ठीक है, आपको कौन सा बताना है दोस्तों वाइस कैप्टन, इसका ट्वेंटी से फोर्टी परसेंट सिलेक्शन हो। और जो दोस्तों ओपनर और वन डाउन और जो थर्ड डाउन, ये भाई आपको तीनों ही प्लेयर में से वाइस कैप्टन बनाना है। ठीक है, मैं बताता हूँ दोस्तों आपको क्या करना है। आपको सबसे पहले पिच रिपोर्ट जाननी है भाई। अगर पिच बॉलर को फेवर करती है तो भाई आपको बॉलर बनाना है, यानी जो दोस्तों आपको ओपन में और डेथ ओवर में डालते हुए दिखे। अगर बैट्समैन दोस्तों फेवर पिच तो आपको ओपनर या वन डाउन या थर्ड डाउन के प्लेयर को ही वाइस कैप्टन बनाना है। ठीक है भाई, ये हमारी होगी थ्री और फोर फोर मेंबर्स की। ठीक है, अब बात कर लेते हैं भाई हम अपनी स्मॉल लीग की।
देखो स्मॉल लीग में करना है कैप्टन बनाना दोस्तों बिल्कुल सेफ, जिसका सत्तर से नब्बे परसेंट सिलेक्शन है, ठीक है, जो ग्रैंड लीग की टीम आप क्रिएट करते हो उसमें। वाइस कैप्टन तो बनाना भाई वो रिस्की बनाना जिसका सिलेक्शन परसेंटेज बीस से पच्चीस के बीच हो। मैं बताता हूँ दोस्तों कौन सा बनाना, जो ओपनर हो सेकंड डाउन पे बैटिंग करना आता हो, ऑलराउंडर जब बॉलर हो जो डेथ ओवर में आता है, भाई आपको उनमें से ही वाइस कैप्टन बनाकर चलना है। आपको पिच रिपोर्ट जाननी है, उसके बाद अपनी टीम क्रिएट करना है, ठीक है। फिर भाई मैं बात कर लेता हूँ मिनी ग्रैंड लीग और दोस्तों ग्रैंड लीग, ठीक है। भाई ये सबसे बेस्ट रहने वाली है, इसके बारे में आपको मैं बताता हूँ, इसी के कारण आप ग्रैंड लीग मिस कर जाते हो। देखो ग्रैंड लीग में क्या करना है आपको, कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों ही रिस्क बनाने पड़ते हैं, दोनों पे रिस्क लेना पड़ता है जब भी आप ग्रैंड लीग विन करोगे। देखो कैप्टन कौन सा बनाना है जिसका सिलेक्शन परसेंटेज बीस से पचास परसेंट हो, वाइस कैप्टन जो दोस्तों बनाना है जिसका दस से बीस परसेंट सिलेक्शन हो। इस बात का आपको ज़्यादा ध्यान देना है अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो तो। देखो कौन सा कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है, देखो आपको क्या करना है ग्रैंड लीग में ऑलराउंडर और बॉलर पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए वाइस कैप्टन कैप्टनसी के लिए, ठीक है। इस बात का आपको ज़्यादा ध्यान देना है। अगर भाई पिच रिपोर्ट आप पहले आप ज़्यादा ध्यान दो, फिर उसके बाद अपनी ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट करो। बॉलर फेवर पिच है तो बॉलर को लेकर जाओ जो डेथ ओवर में आता हो बॉलिंग डालने के लिए, और दोस्तों पावर प्ले में डालता हो। कैप्टन बनाना है दोस्तों अगर बैटिंग फ्रेंडली पिच है, देखो भाई आपको ओपनर बनाना, कौन सा ओपनर बनाना, जोन सी टीम आपको स्ट्रॉन्ग लगे, ठीक है। हाँ भाई ये वाली टीम के भाई प्लेयर आपको ओपनिंग पे नहीं गिरने वाले, तो इसलिए आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना, ठीक है भाई। मैंने आपको पांचों ही लीगों के कैप्टन वाइस कैप्टन बना दे। अगर आपको थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगे तो यार एक लाइक जरूर कर देना, और भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम Dream11 की सीरीज बना रहे हैं, आपको सभी चीज़ों की वीडियो आप तक टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी, इसलिए भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है।